नमस्कार दोस्तों, तमाम लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। धीरज कुमार यादव तमाम लोग बोल रहे थे यार आज थोड़ी सी देर हो गई, आज ट्राइबल डे था, हमारा भी ट्राइबल डे था, दुर्गा पूजा की शुरुआत हो चुकी है। आप लोगों में से कितने लोग नवरात्रि कर रहे हैं? हमारे यहाँ तो यार झारखंड में कलश स्थापना होती थी। एनीवे, टीम इंडिया के बारे में आप लोग जानना चाह रहे हैं। टीम इंडिया आज जो है दोपहर में अहमदाबाद से निकली, ज़बरदस्त जश्न के साथ, भव्य तरीके से। ऐसे तो यूँ तो टीम इंडिया जहाँ भी जा रही है उनका भव्य स्वागत हो रहा है, लेकिन अहमदाबाद से जो उनको विदाई मिली है वो ज़बरदस्त विदाई मिली है। उस विदाई की, उस विदाई का कोई शायद जोड़ा नहीं, और उम्मीद की जा सकती है कि एक महीने बाद ऐसी विदाई देखने को मिलेगी। तो टीम इंडिया दोपहर के बाद जब पहुंची Pune, बहुत ज़्यादा लंबी फ़्लाइट है नहीं Pune की, क्योंकि ज़्यादा दूर है नहीं। तो इनफैक्ट अगर इंग्लैंड या कोई दूसरी कंट्री में रहते, न्यूजीलैंड वगैरह में, तो अहमदाबाद से Pune आप तो कार से चले जाओ या बस से चले जाओ, ये हो जाता था, ठीक है। तो कुल मिलाकर ये है, हाँ शानदार है। प्रदीप भोसवाले कह रहे हैं Pune आने के बाद मिलना एक बार प्लीज़, ठीक है, कोशिश करेंगे, ठीक है ना। तो करीब 200 लोग आ गए हैं इस वक्त हमारे साथ, 50 लोगों ने लाइक भी किया है, ठीक है ना। तो तमाम लोग, ऑडियो वीडियो सब क्वालिटी ठीक है, है ना। कुछ लोग कह रहे हैं वेरी लो साउंड कमिंग, एक बार चेक करके आप बताइए, ठीक है ना। साउंड्स ओके यार, ये ट्रोलर का क्या करूं यार, ओके ओके कह रहे हैं सारे जो हमारे फ्रेंड्स हैं वो ओके कह रहे हैं, ऑल गुड सर। तो यानी इसी से पता चल जाता है कि झूठे कौन है। ये जी नेशन, ये तमाम लोग जो हैं यार, और कितना ऊपर करूं यार, रोड का माइक है यार, एक नंबर माइक है। विकास बंसल कह रहे हैं हमारे रेगुलर मेंबर हैं यार, अब मैं उनका बिलीव करूं कि किसका करूं बताओ। जय अफगानिस्तान की भी बात करेंगे, ठीक है ना। तो अफगानिस्तान में दिल्ली में कमाल दिखाया यार। और वर्ल्ड कप की कितने लोगों को लगता है कि वर्ल्ड कप की ये बहुत बड़ी जो है अपसेट है, हाँ? अच्छा लग रहा है, ये बोल रहे हैं कि बहुत कम है, तो मैंने बेहतर कर लिया यार, देखूं पता नहीं यार ऑडियो का क्या चक्कर है। कई लोग कह रहे हैं कि नहीं बहुत अच्छा है, सब ठीक है, यहाँ तो मुझे ऑडियो का पूरा बढ़िया दिखा रहा है। एनीवे, तो खैर ओके साउंड्स कह रहे हैं। तो टीम इंडिया जो है, टीम इंडिया का प्लान आपको बता दूं, टीम इंडिया जो है आज पहुंच चुकी है Pune. Pune टीम ने आराम किया। टीम इंडिया ने कैसे जश्न मनाया, जीत के बाद क्या किया वो भी आपको बताऊंगा। लेकिन फ़िलहाल जो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि कल का यानी सोमवार को, सोमवार का वैसे सब लोगों के लिए तो रविवार छुट्टी रहती है, टीम इंडिया के लिए सोमवार छुट्टी है। तो 16 तारीख को इंडिया का कोई प्रैक्टिस सेशन नहीं है, इंडिया कोई प्रैक्टिस नहीं करेगी, इंडिया पूरी तरह से आराम करेगी। और this is understandable because they had a very high intensity game against against Pakistan which they won convincingly. तो ये रहा है, ठीक है ना। देवव्रत देवेश कह रहे हैं कि अब तो इंग्लैंड को क्वालिफाई करने का प्रॉब्लम होगा, India Pak Australia South Africa को हराना पड़ेगा इंग्लैंड को। देखो मुझे तो लग रहा है कि अब जो है ना क्वालिफाई करने के लिए तीन टीम सबसे आगे चल रही है, इंडिया, न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका। तीनों मैचेस इन्होंने तीन तीन मैचेस खेले, अभी तक हार का सामना नहीं किया है। तो मुझे लग रहा है कहीं ना कहीं अब जो मैं पहले भी आपको बोल रहा था, अगर आप लोग को याद होगा पुरानी चैट, कि मुझे लग रहा था कि इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया में से एक टीम तो सेमीफाइनल में नहीं पहुंचेगी, क्योंकि वो इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया हर किसी के सेमीफाइनल में लिस्ट में थी, हर किसी के सेमीफाइनल, हर एक्सपर्ट के सेमीफाइनल लिस्ट में थी। तो मुझे डाउट था, मुझे मैं श्योर नहीं था, लेकिन यार क्या इंग्लैंड ने आज मतलब कोलैप्स उनका दिखा, और अफगानिस्तान शुरू से कॉन्फिडेंट दिख रही थी, ज़बरदस्त कॉन्फिडेंट दिख रही थी, ठीक है ना। तो खैर एनीवे, तो इंडियन टीम के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो इंडियन टीम का कल कोई प्रैक्टिस सेशन नहीं है Pune में। कल टीम टीम होटल में आराम करेगी। हो सकता है कुछ खिलाड़ी होटल से बाहर ही ना निकले, एक दो खिलाड़ी हो सकता है छुट्टी भी ले, उसके बारे में जानकारी नहीं है। परसों टीम अभ्यास करेगी या नहीं करेगी, मुझे अंदाज़ा अभ्यास करेगी किस समय करेगी ये नहीं पता है, लेकिन मुझे उम्मीद है कि सत्रह तारीख को जो है वो फुल फ्लेजेड अभ्यास करेगी, और अट्ठारह को फिर ऑप्शनल प्रैक्टिस होगा, तो सत्रह को जो है फुल फ्लेजेड अभ्यास होगा। तो ये है टीम इंडिया की खबर। और टीम इंडिया का बता दो, टीम इंडिया जीत के बाद जो है पीटीआई की रिपोर्ट थी, मैं देख रहा था, press trust of India Kushan Sarkar की रिपोर्ट थी, उसमें वो कह रहे थे कि भाई टीम का क्वाइट डिनर रहा, टीम का कल जीतने के बाद टीम बॉन्डिंग का एक एक्सरसाइज है, टीम आपस में बैठती है, साथ में खाना खाती है। और आपको पता ही है कि घर में भी हम लोग का माहौल जब रहता है, जब खाना खाते हैं हम लोग तो मज़े से बात करते हैं। साहू साहू मनोज जो हैं, विमल सर आप कब आ रहे हो Pune? मैं आऊँगा यार, पहले आशीष पहुँच रहे हैं और आशीष के बाद मैं पहुँचूँगा। और बहुत सारे लोग यार आशीष के काम से इतने इम्प्रेस हैं कि बहुत सारे राइवल चैनल के लोग उनको ऑफ़र भी कर रहे हैं। <laughs> तो आशीष तो ऑलरेडी वन क्रिकेट के लिए हैं ही, ठीक है। तो दिव्यांशु पांडे कह रहे हैं सर मुझे अपना कैमरामैन बना लीजिए, नाला बेरोजगार बनकर घर पे बैठा हूँ, कुछ तो करूँगा। भाई कैमरामैन का काम बहुत मुश्किल होता है, आसान नहीं है। कैमरामैन के लिए ट्रेनिंग लेनी पड़ती है, ठीक है ना, और उसका कोर्स करना पड़ता है प्रोफेशनल कैमरामैन के लिए। और मैं अब जो है यार ऐसे वैसे कैमरामैन को नहीं देना चाहूँगा, क्योंकि अभी मेरा बड़ा बुरा अनुभव रहा। एक कैमरामैन जो है जो मेरे साथ भी नहीं थे, भलाई करने के लिए, मदद करने के लिए चेन्नई में आए थे, कहा गया कि भाई हमारे एक दोस्त ने सजेस्ट किया था, तो उनकी हमने मदद के लिए उनको थोड़ा सा जैसे इंटर्नशिप का काम दिया, एक तो काम भी उन्होंने ढंग से नहीं किया और दूसरी जगह किसी और के साथ कुछ उन्होंने मतलब पता नहीं, तो वो ट्रस्ट जो है वो दिक्कत होता है, तो इससे बड़ा मुश्किल है। तो थोड़ा सा आप लोग प्रॉपर कोर्स वोर्स कीजिए, इंटर्नशिप और इंटर्नशिप का होगा वो करेंगे, ठीक है।
Divyanshu Kumar sir ji, Navratri का पहला पूजा था, आपने किया या नहीं सर? यार मैंने पहला पूजा तो नहीं किया, मैं थोड़ा सा कम रिचुअलिस्टिक हूँ, I more like a spiritual kind of Hindu, और तो मैं थोड़े से मतलब उसमें आ, कम बिलीव करता हूँ। लेकिन हाँ, नवरात्रि का जो पर्व है, दुर्गा पूजा जो है, अपने तरफ ईस्ट में काफ़ी फेमस है, आपको बताया ही था सुबह में। इस नवरात्रि के लिए देखो ना, कुर्ता पहना हूँ, तो तमाम जो हमारे बंगाली दोस्त हैं, नवरात्रि की शुभकामनाएं, और तमाम लोग जो मतलब नॉर्थ में भी बहुत बड़ा पर्व है। तो खैर दोस्तों, फिलहाल इतना ही, आप लोग साथ फिर मुलाकात होगी सुबह में और कुछ ब्रेकिंग न्यूज़ होगी। फिलहाल इंडियन टीम का मैं रैप अप कर दूं। इंडियन टीम जो है सारी टीम फिट एंड फाइन है, टीम Pune पहुंच चुकी है, लेकिन टीम कल अभ्यास नहीं करेगी, टीम जो है वो आराम करेगी। बहुत बहुत शुक्रिया, thank you very much.